कि विदिक वीडियो जाद कोई चारे के बारे में नहीं बताने क्योंकि हमारे गाउं में अभी बार इसके बाद जो है बार सी आई हुई है तो बार के वज़े से जो है नदियों में पानी भर चुकी है जो भी मच्छी नदियों में पहले से थी वो मच्छी जो है नया पानी के वज़े से बाहर निकलने लगा है इस से जो है इस भाले की मद बहुत कम च्यांस रहता है वाले में फसनिय का लेकिन बढ़ी मच्छी जो है बहले में अक्सर पकरा जाता है तो हम लोग भी ट्राइब करते हैं यहां पर जो है एक मतलब झाई थी अब अभी हला हो था कि यहां पर मच्छी यह बाहर तहलने लगी है तो इसलिए हम लोग भाल यह जंगल जो दिख रहे हैं घास यहां पर घुसी है यहां पर एक सौल मचली जिसे आप के नाम से जानते हैं वह मच्छी जो है यहां पर घुसी है तो यहां देखिए फिर से मेरे भाई यहां पर तैयार है भला लेकर मच्छी को पकरने के लिए देखते हैं यहां पर मच्छ फसता है या नहीं अभी आपको हम दिखाएंगे लाश तक देखिए वीडियो में यह छोड़ी सी वीडियो है कोई बड़ी वीडियो नहीं है आप वीडियो को देख लीजिए और इसके नावे फ्रेंड हमारे इस यूट चैनल में आपको फिसिंग से रिलेटिव हट्तरे की वीडियो मिल जाएगी जिसे कि fishing beds fishing tips और fishing especially चारे के बारे में आपको हर मच्यों की अलग-अलग चारे बनाने के जो टिप से और टिरिक से सब कुछ की वीडियो आपको इस YouTube चैनल में मिल जाएगा गर आप नहीं देखे हैं तो हमारे वीडियो को देख सकते हैं सभी वीडिय और हमारा जो केमरा उपर है हो सकता है अगर सिलिप करके नीचे गिर गया तो लाउस हो सकता है हमारा बड़ा इसलिए जो है हम और आपको दिखानी पारें केप्चन नहीं कर पारें लेकिन मच्छी अगर लगता है तो हम जरूर आपको दिखाएगी देखें यहां पर यह बाल इस तरफ देखेंगे हम इस तरफ कहां on पर है और फिर जो दो है इस तरफ कि भाला कि देखेंगे मिमी भद सता हे यह नहीं यह बता रहे हैं और हम हम यहां फ्रेंब बाला मांरते ब्र kwzin के अंदर घुच सुका है लेकिन थोड़ा वोड मची पकरा है इस तरह का बाद में